नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने इस चैनल आड़ी व्लॉग ऑफिशल पे आज हम बात करने वाले हैं CMT Glock को लेके जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं Glock इंडिया में CMT के साथ मिलके वेपन बना रही थी और कुछ वेपन उन्होंने डिलेवर्ट भी किया था जिसके बाद MHA की तरफ से CMT Glock के उपर कुछ restriction लग गया कुछ legal दिक्कत आगई उनके साथ जिसके वज़ए से Glock का sale रुख गया है Glock को का selling रोग दिया गया था अफ़ाएं बहुत सारी थी लेकिन किसी को exact reason नहीं पता था कि क्या reason था तो आज हम इस वीडियो में इसी के उपर बात करेंगे तो चलिए हम अपने वीडियो को चालू करते हैं और वीडियो चालू करने से पहले अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए है तो प्लीज हमारे चैनल को like करें, share करें, subscribe करें जैसा कि मैंने आपको बताया, आज हम बात करने वाले हैं CMT Glock के उपर, देखिए, CMT Glock को लेके बहुत सारे news हम लोगों ने सुने हैं कि CMT Glock के sale को रोग दिया गया था, उसके proof test पास नहीं थे, वो test में पास नहीं हुआ था और यह वो testing, उनका weapon का नहीं था और उसके बाद CMT Glock ने sale करना चलो, यह बहुत सारे rumor, बहुत सारी बाते हम लोगों ने सुना हैं, लेकिन exact क्या दिक्तत थी, यह कोई नहीं बताया, किसी channel पे आपने यह नहीं देखा होगा, या कोई news आपने, Google पे भी आप सर्च करेंगे आप जे विश्वास को phone करेंगे, तो आपको कोई proper जवाब नहीं मिलेगा, जैसा कि मैंने जे विश्वास जी से बात की थी, तो उन्होंने बताया कि code of conduct लग गया है, तो जो भी होगा election के बाद ही होगा, और मुझे नहीं लगता है कि 2024 में भी कुछ होने वाला है, अब दे एक साल पहले का ही वो वीडियो डाला हुआ है, वो ही 6-7 वीडियो है उस चैनल पे, और सिर्फ और सिर्फ CMT Glock का ही वीडियो है उस चैनल पे, जब मैंने उस चैनल के वीडियो को बारीकी से देखा है, तो मुझे, मैंने कुछ नोटिस किया उस वीडियो में, जो मैं आज के सामने discussion करने वाला हूँ, और उस चीज जब आप देखेंगे, जब आप समझेंगे इस चीजों को, तो आपको लगेगा कि यही reason हो सकता है, इस CMT Glock के cell को रोके जाने के लिए, MHA के तरब से जो नोटिस आ है, वो यह reason हो सकता है, देखिए, इंडियो में जो भी बाहर की company, इंडिया में private company के साथ merge होके, collaborate करके weapon बना रही है, उनको जो license दिया जा रहा है, वो fully make in India weapon बनाने का license दिया जा रहा है, मतलब आपको total weapon इंडिया में ही बनाना है, A to Z, लेकिन जब मैंने उस channel पे CMT Glock pistol का video देखा, तो मुझे उस Glock में, वो अस्ट्रिया ही लिखा हुआ दिखा, जैसे इंडिया में अगर कोई weapon बनता है, तो उसमें made in India होगा, या इंडिया का logo, इंडिया का marking होगा, बट जब आप उस channel पे वो video देखेंगे, तो उसमें astia का ही marking है, और दूसरे तरफ आप देखेंगे, तो CMT marking है उसके उपर, तो मुझे ये लगा इस चीज को देखें कि ये जो weapon है, वो part import कराया गया है, और इंडिया में assembled हुआ है ये weapon, जिसके कारण, I think, मुझे लगता है जिसके कारण, ये CMT के उपर, जो रोका गया है cell को, जो recall किया गया है, जो बेचे हुए pistol भी है, उसको भी recall किया गया था, तो मुझे लगता है कि ये वही reason हो हुआ है, और जो अस्ट्रिया में बनता है उसमें आप देखेंगे ग्लॉक, अस्ट्रिया लिका हुआ है, बाकी जो यूनिट है जिसे ब्राजील में है, फिर आपका स्लोवाकिया रस्या में है, तो वो क्या है, वो दोनों जो है assembling unit है, import होता है पर, और assembled होता है, but USA और अस् चैनल से निकाला हुआ है, एक वीडियो आपके सामने चलाओ, चुकि मैं पूरा वीडियो नहीं चलाओंगा, मैं सिर्फ जो की पॉइंट है, वो आपको दिखा रहा हूँ, जिससे आपको यह समझ में आ जाएगा, पूरा वीडियो आपको देखना है, तो आप उस चैनल प देखें, दोनों में आपको यह दिखेगा, अब दूसरी तरफ जब आप देखेंगे, तो आपको CMT लिखा हूँ है, आप इस पहले इस वीडियो को देखने तोड़ा, जब आप, मैं आपके सामने एक अस्ट्रिया और एक USA वाला भी ग्लॉप को दिखा रहा हूँ, देखे एक वेपन में अस्ट्रिया लिखा हूँ है और दूसरे वेपन में USA लिखा हूँ है, जिसका मतलब जो USA है, वो USA में बना हूँ है, जो अस्ट्रिया है, वो अस्ट्रिया में बना हूँ है, तो इसी करण जो वेपन इंडिया में अगर बनता, तो उसमें इंडिया लिखा हू तो इस चीज को मैं पुश्टी नहीं कर रहा हूं अपने वीडियो में कि रिकॉल भी किया गया था यह कितनी सचाई है यह नहीं पता जैसा मैंने सुना है कि रिकॉल किया गया था इसलिए मैं बता रहा हूं और अगर रिकॉल नहीं किया गया है और जिनके पास यह विपन गया है वो समझ लीजे कि उनको एक इंपोर्टेट ग्लॉक ही मिला हुआ है और वो भी कफी सस्के प्राइस में चुकि पांच लाग अप्रॉक्स ग्लॉक 45 का दाम था और तीन सारे तीन लाग रुपया ग्लॉक टुटु का दाम था वो CMT वाला तो मुझे इस वीडियो से जो मैंने वीडियो आपको दिखाया इससे आपको भी यह समझ में आया होगा कि ग्लॉक को क्यों सेल रोका गया है चुकि यह इंपोर्ट किया हुगा बपन पार्ट था और एंड़ा में असंबल हुए थे CMT के द चैनल पे जितने भी वीडियो हैं ग्लॉक CMT के आप देख सकते हैं यह एक चोटा से वीडियो CMT ग्लॉक के उपर अगर आप लोग को हमारा यह वीडियो अच्छा लगा कुछ जनकारी मिली तो हमारे चैनल को प्लीज लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें मिलते हैं न